Hey guys, welcome to my channel Teach to Learn. As you know, we have started new chapter, chapter number twelve, जिसमें हम जान रहे हैं फॉरेस्ट से रिलेटेड कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग सी बातें। और इससे प्रीवियस वीडियो में हमने क्या देखा था, plants एंड their products, कि हमें गम, टिम्बर, मेडिसिन और जो ऑयल है किस किस प्लांट से मिलती है। Today we are going to continue our chapter with our previous question, जो हमने प्रीवियस लेक्चर में क्वेश्चन पूछा था कि डिकेइंग मैटर क्या हमेशा वार्म ही होता है, हमेशा गर्म ही होता है। इसे समझने के लिए हम एक एक्टिविटी करते हैं। इस एक्टिविटी में हमें क्या करना है, एक छोटा सा गड्ढा खोदना है और उसमें कुछ लीव्स और वेजिटेबल वेस्ट डाल देना है। फिर इसे इसके ऊपर वाली जो साइड है उसे सॉइल से कवर कर देना है। जब हम इसे सॉइल से कवर कर देंगे तो दो तीन दिनों के बाद जब हम इसकी अपर लेयर, जो ये अपर लेयर है जिसको हमने सॉइल से कवर किया था, जब हम इसे रिमूव करेंगे तो हम क्या देखेंगे कि ये जो अंदर वाली जो मैटर है वो तो क्या हो रहे हैं, डिकम्पोज होना शुरू कर गए हैं और ये अभी भी क्या है, मतलब ये वार्म है। जब हमने सॉइल को हटा के देखा, इसे चेक किया तो ये हमें वार्म लगे। तो रीज़न इसमें क्वेश्चन आता है कि आखिर ये वार्म है क्यों? तो इसका रीज़न ये है कि जब ये मैटर डिकम्पोज हो रहे हैं तो ये क्या करते हैं, कुछ एनर्जी रिलीज़ करते हैं जो सॉइल की लेयर्स में स्टोर हो जाती है। इसीलिए जब हमने सॉइल को हटाया और हमने इसको टच किया तो हमें ये क्या लगे, वार्म लगे। ठीक है, तो इसके बाद पहेली पूछती है कि जब इतने सारे ट्रीज़ हैं यहाँ पे और there are many forest, और इस तरह के जंगल भी तो बहुत होंगे जहाँ पे बहुत सारे ट्री होंगे, तो क्या ही फ़र्क पड़ेगा अगर हम थोड़े से ट्री काट लें फैक्ट्री के लिए। तो प्रोफेसर अहमद उन्हें समझाते हैं कि आपने ऑटोट्रॉप्स, हेट्रोट्रॉप्स और सेप्रोट्रॉप्स के बारे में तो पढ़ा होगा। आपने उसमें कैसे देखा है कि जो ग्रीन plants हैं वो क्या होते हैं, ऑटोट्रॉप्स होते हैं, क्योंकि वो अपना फूड खुद ही प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। बाकी के जो दूसरे एनिमल्स हैं, चाहे वो हर्बीवियर्स हों जैसे कि गोट वगैरह, या फिर कार्निवर्स हों लायंस वगैरह, ये सब क्या करते हैं, अल्टीमेटली किसके ऊपर डिपेंड है, डिपेंडेंट है, प्लांट के ऊपर ही डिपेंडेंट है फूड के लिए। अब भला कैसे, इसको हम समझते हैं, क्योंकि देखो जो एनिमल्स प्लांट को खाते हैं उन्हें बाद में कौन खा जाता है, दूसरे एनिमल। जैसे कि हम बात कर लें गोट की, जो गोट क्या है, प्लांट को खाती है, और गोट को बाद में कौन खा जाता है, लायन खा जाता है। अगर प्लांट ही नहीं रहेंगे, अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे हमारे पास प्लांट ही नहीं है तो गोट क्या खाएगी, गोट भी कुछ नहीं खा पाएगी, तो गोट रहेगी ही नहीं। तो फिर जो ये लायन है, लायन का खाना गोट ही नहीं रहेगा तो लायन भी इस दुनिया से क्या हो जाएगा, मतलब गायब हो जाएगा। तो इस तरह हमने क्या देखा कि अल्टीमेटली चाहे वो कार्निवोर्स हो चाहे हर्बीवोर्स हो, किसके ऊपर डिपेंड कर रहे हैं, प्लांट के ऊपर ही डिपेंड कर रहे हैं। उसके बाद उन्होंने एग्जाम्पल भी दी है, जैसे कि ग्रास को कौन खाता है, इंसेक्ट, और इंसेक्ट को कौन खा रहा है, फ्रॉग, और फ्रॉग को कौन खा जा रहा है, स्नेक, और इसी स्नेक को फिर कौन खा जाता है, ईगल खा जाता है। तो इस तरह की चेन जिसमें एक एनिमल दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है अपने ही फूड के लिए, उस तरह की चेन को हम क्या कहते हैं, फूड चेन कहते हैं। यहाँ पे इन सभी ने मिल के क्या बना ली है, एक फूड चेन बना ली है। आगे क्या है कि इसी तरह की और सारी बहुत फूड चेन फॉरेस्ट में एग्जिस्ट करती है। जैसे कि अगर मान लें एक गोट है, गोट सॉरी पहले ना हम लेते हैं ग्रास, कि ग्रास है, ग्रास को कौन खा रहा है, गोट खा रही है। तो इसी गोट को आगे कौन खा जा रहा है, लायन खा जा रहा है। तो ये भी तो क्या है, एक तरह की फूड चेन ही है जिसमें हमें क्या दिख रहा है कि एनिमल्स या एनिमल्स किसी दूसरी चीज़ के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं। जैसे कि ये गोट ग्रास के ऊपर डिपेंडेंट है और लायन किसके ऊपर डिपेंडेंट है, इस गोट के ऊपर डिपेंड कर रही है। तो ये भी क्या है, एक तरह की फूड चेन ही है। सभी की सभी फूड चेन क्या है, एक दूसरे से लिंक्ड होती हैं। इफ़ सभी की सभी फूड चेन नहीं, मतलब कि अगर हम पार्टिकुलरली एक फूड चेन की बात करें तो ये क्या है, एक दूसरे से क्या है, लिंक है। अगर इनमें से एक भी फूड चेन का एक भी सब्सटेंस डिस्टर्ब हुआ तो इससे पूरी की पूरी फूड चेन ही अफेक्ट होगी। जैसे हमने देखा कि अगर ग्रास ही नहीं रहेगा तो गोट क्या खाएगी, मतलब कि गोट ही नहीं रह पाएगी। अगर गोट ही नहीं रहेगी तो फिर जो लायन है वो क्या खा पाएगा। मतलब कि अगर ग्रास भी इस फूड चेन का एक हिस्सा ही है, अगर इसमें ग्रास को हमने रिमूव कर दिया तो इससे पूरी की पूरी फूड चेन क्या हो जाएगी, डिस्टर्ब हो जाएगी। एवरी पार्ट, फॉरेस्ट का हर पार्ट एक दूसरे के ऊपर, फॉरेस्ट के हर पार्ट जो भी है वो डिपेंड करता है दूसरे पार्ट के ऊपर। मीन्स सभी पार्ट आपस में क्या है, डिपेंडेंट है। एक भी कंपोनेंट रिमूव करेंगे, जैसे हमने देख लिया ट्री को रिमूव करेंगे तो बाकी सारे कंपोनेंट भी अफेक्ट होंगे। प्रोफेसर अहमद ने बच्चों को आगे एक और टास्क दिया कि आपने जो भी ज़मीन है फॉरेस्ट की, जंगल की, उसमें से लीव्स को पिकअप करो और उसको अपने हैंड में लेके जो उन्होंने लेंस पैक किया था अपने बैग में, उससे उसको ऑब्ज़र्व करो। तो उन्होंने, बच्चों ने क्या देखा कि उसके ऊपर छोटे छोटे मशरूम्स हैं उसी डिकेइंग लीव्स के ऊपर, क्योंकि वो ज़मीन पे गिरे हुए थे।
जंगल की, तो वो सारे डिके कर रहे थे। डिकेइंग लीव्स के ऊपर ही उन्होंने क्या देखा कि क्या है वहाँ पे छोटे छोटे मशरूम्स उगे हुए हैं। और उन्होंने क्या देखा, army of tiny insects. Army का मतलब कि पूरा का पूरा ग्रुप उन्होंने देखा छोटे छोटे कीड़ों का, जिसमें क्या शामिल थे, मिलीपेड्स शामिल थे, चींटियाँ शामिल थी, झींगुर वगैरह जो बैटल्स हैं, ये सारी चीज़ें भी उसी एक छोटे से पत्ते के ऊपर शामिल थे। मशरूम भी था, साथ में छोटे छोटे कीड़े मकोड़े भी थे। They were, वो लोग तो हैरान हो रहे थे कि भला ये ऑर्गेनिजम्स इस छोटे से लीव्स के ऊपर रह कैसे रहे हैं। तो प्रोफेसर अहमद ने उन्हें बताया कि इन एनिमल्स को तो हम देख पा रहे हैं ईजिली, पर कुछ ऐसे और भी बहुत तरह के सेवरल ऑर्गेनिजम्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो इस सॉइल में रहते हैं पर हमें दिखाई नहीं देते हैं। पहेली ने फिर आगे पूछा कि अब ये जो मशरूम है जो इस लीव के ऊपर ग्रो कर रहा है या फिर जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो सॉइल में होते हैं, आखिर ये सब खाते क्या हैं? तो प्रोफेसर अहमद ने उन्हें समझाया कि they feed upon the dead plant and animal tissue and convert them into a dark substance called humus. अब यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट वर्ड है humus, इसको समझते हैं कि जो ये प्लांट है, आपने देखा ये क्या थी, डेड लीव ही थी। इसी डेड लीफ के ऊपर ही क्या थे, मशरूम भी थे और जो बाकी के ऑर्गेनिजम्स थे वो भी थे। तो ये जो बाकी के ऑर्गेनिजम्स हो गए वो मैं यहाँ पे रेड कलर से बना देती हूँ। मान लो कि ये छोटे छोटे क्या हैं, ऑर्गेनिजम्स हैं। ये सब क्या कर रहे हैं, इसी डेड लीफ को क्या करते हैं, खाते हैं। डेड प्लांट हो गया या फिर कोई भी एनिमल जो जंगल में मर जाता है उनके ऊपर भी वो सब भी इसी तरह ही डिके होते हैं, ख़त्म होते हैं। तो जो ये एनिमल हैं they feed upon the dead plant, इसी डेड प्लांट के ऊपर क्या करते हैं, फीड करते हैं, और डेड प्लांट या फिर एनिमल टिश्यू, और फिर ये जो डेड लीफ है इसको किस में कन्वर्ट कर देते हैं, एक डार्क कलर सब्सटेंस में, जिसे क्या कहा गया है, humus कहा गया है। अभी यहाँ पे humus क्या है दोबारा समझते हैं कि यही जो डेड लीफ है जब इसे ऑर्गेनिजम्स मीन्स कि ये जो एनिमल्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं या फिर छोटे छोटे इंसेक्ट्स हैं, जब ये इसी डेड लीफ को, डेड प्लांट को या फिर एनिमल को कन्वर्ट कर दें किसी डार्क कलर सब्सटेंस में, तो उसे ही क्या कहा गया है, humus कहा गया है। I hope अब आपको क्लियर होगा कि humus है क्या, कि जब भी जो भी चीज़ डिके कर रही हो अगर उसको पूरी तरह ख़त्म करके उसे पूरे डार्क कलर सब्सटेंस में कन्वर्ट कर दें, मतलब पहले तो ये पत्ती थी, पर आपने ध्यान दिया होगा कि जब भी पत्ती लीफ डिके कर रही होती है तो वो ब्लैक कलर की हो जाती है, और ब्लैक कलर में होते होते ही जब वो पूरी की पूरी कन्वर्ट होके मिट्टी में मिल जाएगी तो उसे ही हम क्या कहेंगे, humus कहेंगे।
In which layer of the soil would you find humus? तो टॉप लेयर है, क्योंकि टॉप लेयर में ही हमने देखा है कि उसके ऊपर रहती है, गिरी हुई रहती हैं पत्तियाँ, तो टॉप लेयर में ही हमें ये humus मिलता है। अब इसके इम्पोर्टेंस क्या है, इम्पोर्टेंस क्या है इसका? इम्पोर्टेंस ये है कि इसमें क्या होते हैं, बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं। अब ये जब न्यूट्रिएंट्स दोबारा क्या कर जा रहे हैं, दोबारा मिट्टी में मिल जा रहे हैं, दोबारा सॉइल में मिल जा रहे हैं, तो सॉइल की जो आ, मतलब सॉइल में जो जो उर्वरक शक्ति होती है कि ताकि वो और plants को सॉइल में क्या सॉइल में और अच्छे से प्लांट उग सके, उसकी शक्ति भी क्या, सॉइल की भी जो पावर होती है वो भी क्या हो जाती है, इंक्रीज़ हो जाती है इसे humus के बनने के कारण। The micro organisms, अब ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो हमने अभी देखे जो क्या कर रहे हैं, डेड प्लांट और एनिमल्स को humus में कन्वर्ट कर रहे हैं, ऐसे एनिमल्स को हम क्या कहते हैं, decomposers कहते हैं। अब हमें पता है कोई भी प्लांट हो गया या फिर कोई भी ऐसे एनिमल हो गया जो क्या करते हैं, फॉरेस्ट में मर वगैरह जाते हैं, तो वो आपने देखा होगा थोड़े टाइम के बाद वो गायब हो जाते हैं। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो क्या कर रहे हैं, उन्हें पूरा का पूरा डिकम्पोज करके मिट्टी में मिला दे रहे हैं, humus में कन्वर्ट कर दे रहे हैं, उन एनिमल्स को, उन ऑर्गेनिजम्स को हम क्या कहते हैं, decomposers कहते हैं। These micro organisms, ये micro organisms important role play करते हैं फॉरेस्ट में। Soon Paheli remove some dead leaves and discover under them a layer of humus on the forest floor. अब जब पहेली थी उसने क्या किया, मैंने अभी आपको बताया कि जो फॉरेस्ट का फ्लोर है उस पर भी क्या थे, डेड लीव्स थे। जब पहेली ने इन डेड लीव्स को यहाँ से रिमूव किया तो वो क्या देखती है, यहाँ पे भी क्या है, लेयर है humus की फॉरेस्ट फ्लोर पे। अब उसे कैसे पता चला फॉरेस्ट फ्लोर पे humus की लेयर है, क्योंकि हमने अभी देखा था कि ये जो humus है किसमें, किस कलर में humus बदल जाता है, एक डार्क कलर में बदल जाता है, तो इसी से ही उसने लगाया पता। जैसे अभी हम देखते हैं कि क्या लिखा है, the presence of humour humus ensure that the nutrients of a dead plant and animals are released into the soil. अब जो humus है, मतलब कि जो फॉरेस्ट की फ्लोर पे डार्क कलर साथ दिखाई दे रहा होगा जब लीव को रिमूव किया, तो ये humus हमें क्या बता रहा है कि जो भी प्लांट, जो डेड प्लांट था उसका न्यूट्रिएंट्स या फिर जो डेड एनिमल था उसका न्यूट्रिएंट्स, वो पूरी तरह अब इस सॉइल में क्या हो गया है, मिल गया है। क्योंकि जो लीव्स थे, लीव में भी क्या होते हैं, सारा वो खाना बनाते हैं, तो इसमें भी क्या आ जाते हैं, न्यूट्रिएंट्स ही आ जाते हैं। पर ये जब डिके कर रहा है, तो जब डिके कर रहा है तो फिर इसके जो भी सारे न्यूट्रिएंट्स थे वो दोबारा क्या करेंगे, इसी सॉइल में मिक्स हो जाएंगे। तो ये जो humus है ये हमें यही बता रहा है कि जो डेड plants के न्यूट्रिएंट्स और डेड एनिमल्स के न्यूट्रिएंट्स अब दोबारा उस सॉइल में क्या कर गए हैं, मिक्स हो गए हैं। फ्रॉम there तो फिर ये न्यूट्रिएंट्स दोबारा एब्जॉर्ब कर लेंगे रूट्स लिविंग प्लांट के, क्योंकि अब मिट्टी में मिल गए। हमने देखा है जो जब प्लांट अब फोटोसिंथेसिस करते हैं तो उन्हें न्यूट्रिएंट्स चाहिए होता है, तो वो क्या करते हैं, सॉइल में से ही तो न्यूट्रिएंट्स लेते हैं। तो अब ये जो डेड प्लांट के न्यूट्रिएंट्स सॉइल में रिलीज़ हो गए हैं, अब उन्हीं न्यूट्रिएंट्स को दोबारा कौन एब्जॉर्ब कर लेगा, लिविंग प्लांट एब्जॉर्ब कर लेगा। अब इसको हम इस थोड़ा फिगर से समझते हैं कि आखिर हो क्या रहा है। हमने अभी देखा फोटोसिंथेसिस होती है, कैसे होती है फोटोसिंथेसिस? जब होगी तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या करते हैं, प्लांट अंदर लेते हैं और ऑक्सीजन को क्या करते हैं, बाहर छोड़ते हैं। और फोटोसिंथेसिस करने के लिए उन्हें वाटर चाहिए जो यहाँ से लेंगे, सॉइल में से क्या कर लेंगे, न्यूट्रिएंट्स ले लेंगे। जो न्यूट्रिएंट्स ऑर्गेनिजम्स डिकम्पोज, मतलब कोई भी प्लांट या कोई भी एनिमल जब डिकम्पोज हो गया है तो डिकम्पोज हो के उसके न्यूट्रिएंट्स दोबारा मिट्टी में मिलेंगे और मिट्टी से दोबारा वो प्लांट एब्जॉर्ब करेगा। और जब प्लांट एब्जॉर्ब करेगा तो प्लांट क्या कर रहा है, अपने पत्तियों को न्यूट्रिएंट्स दे रहा है। और फिर उसी से क्या करते हैं हम, लिविंग ऑर्गेनिजम्स उसी के ऊपर डिपेंड होते हैं, चाहे लिविंग हो गए या फिर हार्बीवर्स हो गए या कार्निवर्स हो गए, सभी क्या कर रहे हैं, इसी प्लांट के ऊपर ही क्या कर रहे हैं, डिपेंड कर रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे पूछा है कि शैला है, उसने पूछा कि अगर क्या होगा, एनिमल ही कोई एनिमल फॉरेस्ट में मर गया तो टीबू ने रिप्लाई किया कि जो डेड एनिमल्स होते हैं उन्हें कौन खा जाता है, वल्चर्स, क्रोज, जैकाल्स और इंसेक्ट्स, मतलब कि गिद्ध हो गए, कौवे हो गए, लोमड़ी वगैरह हो गई, ये सब क्या करते हैं, उसी मरे हुए एनिमल्स को क्या करते हैं, खाते हैं, उनके लिए खाना बन जाते हैं मरे हुए एनिमल्स। और इसी तरह जो न्यूट्रिएंट्स है वो चलता है। अब हमने देखा कि हम इसको इधर एक एग्जांपल से समझते हैं कि जैसे हम यहाँ पे ये वाले एग्जांपल ही देख लेते हैं कि ग्रास है, ग्रास को इंसेक्ट ने खाया, इंसेक्ट को फ्रॉग ने, और फ्रॉग को स्नेक ने, और स्नेक को ईगल ने। तो अब ईगल क्या करेगा, अगर ईगल मर गया तो वो कहाँ आएगा, ज़मीन पे ही आके गिरेगा। तो जब वो लैंड पे आके गिरेगा तो लैंड पे ये जो ईगल है, ईगल किसी और एनिमल के लिए क्या बन जाएगा, खाना बन जाएगा। और जब बाकी एनिमल ने इसको पूरा तो नहीं खाते, कुछ तो भाग इसका रह जाता है। तो जो पार्ट इसका रह जाता है उसे कौन खाता है? उसे जो decomposers होते हैं, जो हमने अभी देखा, हमने अभी पढ़ा decomposers, जो decomposers होते हैं, छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वो फिर इस ईगल को क्या करते हैं, पूरा का पूरा डिकम्पोज करते हैं, पूरा का पूरा मिट्टी में क्या कर देते हैं, मिला देते हैं और मिट्टी में इस इसको डिकम्पोज करके सॉइल के अंदर इसके जो भी न्यूट्रिएंट्स है वो क्या कर देते हैं, मिक्स कर देते हैं। अब सॉइल के अंदर न्यूट्रिएंट्स आ गए तो उसी न्यूट्रिएंट्स को दोबारा प्लांट ले लेगा, मतलब कि ग्रास लिविंग ऑर्गेनिज्म है, दोबारा ये ग्रास उसे क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा उसी न्यूट्रिएंट्स को। और फिर हमने देखा इस ग्रास को फिर इंसेक्ट खाएगा, फ्रॉग खाएगा, स्नेक खाएगा। तो ये क्या हमने हम देख रहे हैं, ये क्या है, पूरा का पूरा एक साइकिल ही है कि जब ईगल मरेगा तो सॉइल में मिक्स हो के उसका पूरा न्यूट्रिएंट्स humus में कन्वर्ट हो के पूरा सॉइल में मिक्स हो जाएगा। फिर ग्रास दोबारा सॉइल से न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करके ये जो पूरा का पूरा साइकिल है ये ऐसे ही चलता रहेगा। वही उन्होंने यहाँ पे लास्ट में कहा है। इसी तरह कोई भी न्यूट्रिएंट, इस in this way the nutrients are cycle, इस तरह साइकिल होता रहता है और इस तरह कुछ भी फॉरेस्ट में वेस्ट नहीं जाता है। पहेली ने प्रोफेसर अहमद को रिमाइंड कराया कि उन्होंने कहा था कि उन्होंने कहा क्यों कहा था कि जो फॉरेस्ट है वो ग्रीन लंग है। तो प्रोफेसर अहमद ने एक्सप्लेन किया कि प्लांट क्या करता है, ऑक्सीजन रिलीज़ करता है। हमने देखा फोटोसिंथेसिस में अभी कि वो ऑक्सीजन रिलीज़ कर रहा है। तो इस तरह जो प्लांट है वो हेल्प कर रहा है एनिमल्स को रेस्पायर करने में ऑक्सीजन दे के। ऑक्सीजन देगा तभी तो एनिमल्स रेस्पायर कर पाएंगे। और ये किस में हेल्प करता है, they also maintain they also sorry they also maintain the balance of oxygen and carbon dioxide in the atmosphere. और ये जो प्लांट है ये ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है उसको बैलेंस भी करता है। मतलब कि प्लांट ऑक्सीजन एनिमल को भी दे रहा है और जो एनिमल या ह्यूमंस कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज़ करते हैं उसको प्लांट वापस लेके फिर फूड बनाता है। तो मतलब प्लांट क्या कर रहा है, एक तरह का बैलेंसिंग का काम भी कर रहा है, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को बैलेंस करने का भी काम कर रहा है। इसीलिए फॉरेस्ट को क्या कहा जाता है, लंग्स कहा जाता है, क्योंकि लंग्स क्या है, हमारी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं और ये हमें सांस लेने में हेल्प करते हैं। और उसी तरह जो प्लांट है ये भी हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करके हमें सांस लेने में, रेस्पायर करने में क्या कर रहा है, हेल्प कर रहा है।
तो ये था आज का हमारा पूरा का पूरा टॉपिक। बाकी ये जो नेक्स्ट टॉपिक है इसको हम आने वाली अपनी अगली वीडियो में कवर करेंगे। I hope आज का जो भी टॉपिक था आपको अच्छे से समझ आ गया हो। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो अगर अच्छे से समझ आ गई हो तो इसे लाइक करें। कोई भी डाउट हो तो उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.